दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने मुवाइल फोन से अर्निंग एप कैसे बना सकते हैं और उससे पैसे कैसे कमा सकते हैं मैं इसकी सारी प्रोसेस आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो वीडियो को देखते रहिएगा और और उसमें रेफरल सिस्टम या फिर और वही और भी कोई टास्क कर निंग सिस्टम डाल करके आप पैसे कमाने वाले हैं इसे से तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपको सबसे पहले अपने फून में स्केश्वर नाम का अप्लिकेशन इंस्टॉल करना होगा और इसे आपन कर लेते हैं मैंने इसमें बहुत सारे प्रोजेक्ट बना रखे हैं लेकिन मैंने आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया प्रोजेक्ट अर्निंग के बारे में बताने स्टार्ट किया है तो यह प्लस वाला बटन जो नीचे में दीख रहा आपको यहां पर इस प्लस वा मैं एक बार फिर से डिठेल करता हूँ ऐसे मैंने एक वीडियो भी बना दिया था इसके उपर लेकिन यहाँ पर एक color primary डार्क आपको इस पर ध्यान रखना है color primary dark आपका जो main color है वो आपका इसका color होगा है hedder priory होगा तो मैं इसका कलर प्राइमर्य कलर यही चूस कर लेता हूं और यह मेरा कलर कलर भी यही होगा ओरें सलर्म मैं इसे से थोड़ा सा लइड़ कलर यूज करता हूं और इसके बाद kol dhp ॥ आपको ध्यान देना है कि आपका क्लरेंस त्योल्ण एडिट टेक्स्ट का नीचे वाला लाइन कलर है यही कलर आपका होने वाला है तो इसे भी आप वैसा ही रखिए ओरेंज में डीप औरेंज में आपको ऐसा मिल जाता है लेकिन ओरेंज में ही मैं रख लेता हूं ये वाला और इसके बाद अब इसके कलर कंट्रोल हाइलाइट जब बटन क्लिक होगा तब कैसा अनिमेशन आएगा क्लिक होने पर तो औरेंज कलर में ही मैं एकदम पूरा फीका कलर यूज कर लेता हूं इसे इसे भी फीका हो सकता है ये वाला और इसके बाद यहां से कंट्रोल कलर नॉर्मल जो है इसे आपको रखना है चेक बॉक्स के कलर के यूज के लिए तो चेक बॉक्स का भी कलर आप ऐसा औरेंज कलर का रख सकते हैं फिलाल मैं ऐसे यूज कर लेता हूं आप देख सकते हैं मैंने सभी कलर को ऐसा कर लिया है इसके बाद आपको क्या करना है इसे मैं यहां पर हाइड करता हूं इसके बाद आप इसके इसके बीच में आपको इस पेस नहीं लगाना अंडर्सकोर यूज़ कर सकते हैं और बस आपका बस इतना बन करके रेडी हो चुका है इसके बाद आपको टैब टू चेंज आइकॉन पर गैलरी से आप आइकॉन चूज कर सकते हैं फिलाल मैं चूज कर लेता हूं अपने गैलर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यह कुछ ऐसा इंटरफेस बनके रेडी हो जाएगा जिसमें आपको नीचे क्लिक करना है मैं एक्सेमल पर और आपका एक पेज है और इसके बाद और भी आप पेज बनाने वाले तो फिलाल मैं करीबन आठ पेज बनाऊंगा और इन आठों प यूजर आपको सभी चीज इसमॉल में रखने है यूजर इसके बाद अंडर्सकोर ए यूटी एच इस पेज में हम क्या करेंगे कि यूजर का ओदेंटिकेशन करेंगे जैसे यूजर लॉग इन करेगा साइन अप करेगा और रजिस्टर करेगा जो भी चीज फॉर्गट प यहां एड बटन पर क्लिक कर देना है अब आपका इसके बाद तीसरा पेज स्टार्ट होगा वो पैज होगा वाइलेट का पेज तो फिलाल मैं यहां से एड करता हूँ वैलेट का पेज डबलू ए डबल एल एटी वैलेट के पेज में आपको यहां पर टूल बार नहीं होंगे तो इसके बाद एड करेंगे और इसके बाद नेक्स्ट पेज हमारा होगा रीडिम का पेज तो यह हमारा रीडिम का पेज होगा इसमें भी टूल बार नहीं होगा और यहां पर बोथ और हिडन करके आपको एड कर लेना है रीडिम के पेज में क्या होगा मैं आपको this laid carabiner encompass यहां से homm 편 his home page में क्या होंगे यह total task ओंगे जिसमें Hm istoool Bar और साथ आप डrower भी रख सकते हैं तो अगर आप ड्रावर रखते हैं तो आप को चूर्डी सी प्रॉबलम आएगी कि ड्रावर में आपका सब कुस एंज fabrics नहीं हो पाएगा तो बाद फिलाल हम ड्रावर के लिए extra page रहीं बना करके उसमें ड्रावर एड करेंगे तो फिलाल आप इसमें status बारी यूज करें और इसके बाद एड कर लेते हैं इसके बाद जो हमारा 6th नंबर page होगा वो होगा profile का page तो profile के page में हम क्या करेंगे जैसे user का profile इतना भी होता है user अपना profile से इडिट करता है अपना नाम आइकॉन या फिर जो उसका logo होता है वो अपना चेंज करता है अपना date of birth email id या फिर date of जितना भी changing करना है उसको अपना mobile number सब कुछ update करता है तो इसमें भी आपको toolbar का use नहीं कर और इसके बाद बोथ और हिडन करके एड कर लेना है इसके बाद आपको मैं बताऊंगा रेफरल वाले सिस्टम में आपको पेज्वेश माला मैंये उसोर रेफ़ल Size लगाने चाह था तो इसी और नहीं लगाने चाहें तो आप है्च आप इसya weeb मैं इस रेफरल पेज में ऐसा सिस्टेम दूँगा कि यहां से जो भी यूजर आएगा अपने एप को इस एप को सेयर कर पाएगा यहां से और जैसे वो सेयर करेगा तो कुछ पैसे उसको मिल जाएंगे तो ऐसा आप सेट कर सकते हैं इसके बाद यहां पर इसमें भी टूल बार आपको नहीं रखने है और बोथ एंड हिदन करके आपको सेब कर देना है इसके बाद जो हमारा लास्ट पेज होगा वो होगा ड्रावर का पेज तो मैं इसे प्लस बटन पे क्लिक करता हूँ और इसमे मैं ड्रावर नाम रखने वाला हूँ ड्रावर मैंने रख लिया है और इसके बाद इस ड्रावर में वो सभी फंसन होंगे जो यूजर को दिखेगा कि मेरा प्रोफाइल यहां है मेरे अर्निंग सितने हो रहे हैं वो सारी चीज यूजर को दिखेंगे इसके बाद इसमें भ करना यह टूल बार जो आ रहा है इसे हमें हाइड करना है टूल बार को हमें हाइड करने के लिए सिंपली यहाँ पर पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपको व्यू में चले जाना है और यहाँ पर में एक सेमल में आपको जाना है और इसके टूल बार को हाइड करके both and hidden करके save कर लेना है मैं आपको छोड़ी से एक बात बताता हूं both and hidden करने का मतलब आपको यहां पर समझ आ रहा होगा जैसे कि आप देखते हैं कि यह हमारा screen orientation एक portrait में है एक landscape में है एक both में मतलब कि आप अगर portrait में रखते हैं तो आपका एप जो होगा वो landscape मोड में नहीं हो पाएगा आपका portrait में ही रहेगा और बोच में करते हैं तो दोनों मोड में होगा तो यहां पर आपको यह keyboard हमेशा hidden रहेगा जैसे आप कहीं भी क्लिक करेंगे तो जैसे आप यहां पर व्यू नेम पर क्लिक करते थे तो keyboard आता था तो उस तरह से आप hidden रखेंगे तब ऐसा होगा इसलिए मैं ऐसा रखता हूं और टूल बार में बता देता हूं यह टूल और है और हाँ यहांप मैं बताता हूं तो इसके लिए में वीडियो भी मुरूंड भी बना गया है मैं फिल्ग और यह यहां बिटन लिंक वहने और यहां पर आप इस हेडर को भी चेंज कर सकते अगर आप ड्रावर, ड़ेंगे करें, तो फिलाल मैं यहां से बताता हूँ आपको toolbar नहीं रखना और fab आप अगर रखना चाहते हैं तो नीचे में fab का button है आप इसे भी लगा सकते हैं तो फिलाल इतना आपको करके यहां पर save करना है और मैं बढ़ता हूँ अपने इसके home screen पर तो यह काफी loading लेगा क्योंकि इसमें ज्यादा page बन चुका है तो इसे compile होने में भी थोड़ा सा time लग सकता है थोड़ा सा work तो होगा ही इसमें क्योंकि आप इतना बड़ा एप बना रहे हैं तो थोड़ा सा समय तो लगेगा ही अब इसमें मैं क्या करने वाला हूँ इस page में आपको एक linear age लगाना है और linear age लगाने के बाद इसके height को आपको match parent करना है और orientation को आपको vertical कर लेना है इसके बाद इसको क्या करना है आप ध्यान से देखिएगा इसके gravity को center horizontal and center vertical करके select कर लेना है इसमें अब आपको image लगाना है image view आपको एक लेके आना यहाँ पे और इसके बाद आपको यहाँ पे लाना है एक text view और इसके बाद आपको यहाँ पर यदि आप ज़्यादा कुछ करना चाहते हैं तो एक linear age लेके आ सकते हैं और इसमें आप लगा सकते हैं एक progress bar तो यह हमारा progress bar हो जाएगा और इसके बाद मैं करने वालों यहाँ पर इसकी padding को मैं 0 कर लेता हूँ और इसके orientation को मैं vertical कर लेता हूँ इसके बाद आपको इसमें भी एक text view डाल देना है या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं इसके width को आप इधर से ध्यान दिजिए इसे मैं कर लेता हूँ 70 dp और इसके बाद इसके height को भी आपको 70 dp कर लेना होगा 70 dp तो यह कुछ ऐसा बन जाएगा और इसके बाद इसके orientation को आप vertical ही horizontal ही रहने दिजिए इसके बाद आप देख पाएगे कुछ ऐसा बन जाएगा तो इसके gravity को आपको जाना है यह वाला जो है इसकी gravity को आपको center horizontal vertical कर लेना है इससे यह beach में आ जाएगा तो text view को आपको इधर लेके आ जाना है और इस text view में आपको लिखना है loading तो इसे मैं मिटा लेता हूँ और यहाँ पर loading और dot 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 save करना है और इसके बाद इसके text size को आपको थोड़ा सा बड़ा कर लेना है जैसे 18SP and इसके text style को आपको bold कर लेना है और इसके text color को आपको कर लेना है orange color तो ऐसा बन करके यह ready हो जाएगा इसके बाद आपको आप यहाँ पर एप का नाम लिखना है जो आपका एप है जैसे मेरा यहाँ नाम है इस एप का earning एप earning एप तो मैंने यहाँ पर earning एप लिख दिया है और इसके text size को मैं थोड़ा सा बड़ा करता हूँ और इसके text style को bold करके इसके color को मैं पुछ नीचे हो जाए हैं तो मार्जिन सेलक्ट कर सकते हैं इसके बॉटम मार्जिन को आप रख लेना है आपको 100 इसके बाद इसे सेब कर लीजी तो यह कुछ ऐसा बन जाएगा और इसके बाद अब आपको क्या करना यहां पर इसमें आपको इमेज एड करना है तो मैं तो मैं यहां से इसका नाम रखने वाला हूँ रिनेम करके लोगो और यहां पर सेब कर लेता हूँ तो यह सेब हो गया और इसे बैक कर लेना आपको और इसके बाद आपको यहां पर क्लिक करने के साथ इस इमेज पर जाना है और लोगो को सेलेक्ट कर लेना है इसके बाद यह कुछ इतना बड़ा सा हो जाएग तो यह कुछ ऐसा बन जाएगा और इसके image को आपको क्या करना है scale type में जाने के बाद आपको यहां से यहां पर fit center करके select कर देना है तो अब आपको क्या करना है यहां से आपको चले जाना main xml से अब आपको main xml से जाना है user के authentication page पर कि जैसे app का splash आये तो वहां से user अपने login या sign up कर पाए तो फिलाल मैं यहां से जाता हूँ event पर on create में और इसके बाद आप यहां पर आपको component में जाना है और आप यहां पर add button जो दिख रहा है आप यहां से add component कर सकते हैं और intent पर आपको choose करने के बाद intent का नाम आप कुछ भी रख सकते हैं मैं फिलाल i रख लेता हूँ और इसे add कर लेता हूँ अब यहां पर blocks आपको मिल जाएंगे तो set screen को आपको यहां pick करके लाना है and यहां से start activity आपको pick कर लेना है इसके बाद आप finish activity का यहां use कर सकते हैं मैंने पिसले वीडियो में बता दिया है कि आप यहां पर इन सारे चीज़ों को use कैसे कर सकते हैं तो user activity में हमें जाना है और इसके बाद intent को I choose करना है अगर आप इन ब्लॉक्स के बारे में और भी detail में जाना चाहते हैं तो आप मुझे comment में बताईए मैं ब्लॉक्स के बारे में complete detail बताऊंगा जुरूर तो यहां से main xml पे आपको जाना है user auth पे क्योंकि हम अब user auth पे आ चुके हैं अब यह हमारा होगा login का page sign up का page और रेजिस्टर का page जिस page को हम next video में करेंगे लेकिन फिलाल हम एक text view यहां पर देख करके आपको दिखाएंगे यह हमारा user का auth page है यहां पर हम लिखने वाले हैं user auth मैं फिलाल इतना save करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि यह page is real में work करता है या फिर नहीं तो फिलाल आप यहां पर एक छोटी सी काम करना में एक सेमल में आप ध्यान दिए कि यहां पर on create में आपने तो डारेक्ट यहां पर लगा दिया लेकिन आपको यहां पर एक timer लगाना होगा component में आपको जाने के बात aid component में आपको timer लगाना होगा आप timer लगा सकते हैं timer के लिए मैं टी component यूजक्त कर लेता हूँ और यहां अगर एक हजार आप रखते हैं तो गा लेना है तो इसके अंदर यह आजाएगा तो timer का टी मैंने सेलेक्ट कर लिया और after यानि कि अगर 1000 आप रखते हैं तो 1000 का मतलब 1 second तो 2000 का मतलब 2 second 3000 का मतलब 3 second तो फिलाल मैं 3 second का यूज़ करता हूँ 3 नहीं 2 second का hardly 2 second 3 second ही रखे try करते हैं save कर लेते हैं और इसके बाद हम इसे अब run करके check करेंगे कि ये app कैसा work कर रहा है क्योंकि वीडियो काफी लंबा हो रहा है मैंने आज के इस वीडियो में इतना कुछ बताया अब next वीडियो में login पेज के बारे में हम बात करेंगे तो इसे मैं install कर लेता हूँ और आपको मैं open करके दिखाता हूँ ये loading ले रहा है और ये कुछ ऐसा बन चुका है और देख सकते हैं यूजर और पेज पेज पे आप ओटमेटिक तीन सेकेंड के बाद आ चुके हैं यदि आप यहां से बैक भी करके मैं दिखाता हूँ यह earning app और इसे start करते हैं जब भी तो ये कुछ loading लेता है तीन सेकेंड बाद आपको user authentication page पे लेके चल जाता है तो आपको इतना कर लेना है फिलाल और बांकी next video में मैं आपको बताऊंगा और आपको patience रखना होगा थोड़ा सा यदि आप patience नहीं रखते हैं तो आप ऐसा एप नहीं बना पाएंगे मैं बहुत सारे UI डिजाइन बताने वालों sketchwear में अभी तक किसी ने किसी ने नहीं बताया है कि आप ऐसा कैसे बना सकते हैं जैसा कि आपने वीडियो के thumbnail में देखा है जस्त लाइक उससे भी अच्छा UI डिजाइन में आप बनाएंगे पता ही नहीं चलेगा किसी को भी कि ऐसा एप sketchwear में भी बना जा सकता है यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like and share करिए और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइबाइब